लता मंगेशकर, शायद ही भारत में कोई ऐसा व्यक्ति होगा जिन्होंने इनका नाम ना सुना हो या इनके गाने ना सुने हो। हालांकि हम सबके लिए एक सैड न्यूज़ ये थी कि 6 फरवरी को इनका डेथ हो गया। एक बहुत बड़ी एक शॉकिंग न्यूज़ थी हम सब भारतीयों के लिए। लेकिन चलिए नो प्रॉब्लम, बढ़ना तो है ही आगे हम सभी को। तो इनसे जुड़ा हुआ क्वेश्चन पूछा जा सकता है, मुझे काफ़ी ज़्यादा मतलब ऐसे फीलिंग आ रही है कि क्वेश्चन पूछा जा सकता है। पहली बार भारत में Lata Dinanath Mangeshkar Award दिया गया है अप्रैल मंथ के अंदर, ट्वेंटी फोर्थ अप्रैल को ये अवार्ड दिया गया। एक्चुअली दीनानाथ, अ, जो मंगेशकर हैं उनकी अवार्ड सेरेमनी होती है हर साल, जो कि खुद भी अपने आप में एक बहुत बड़े सिंगर थे। तो उनका इस बारी अस्सीवां, अ, जो ये अवार्ड सेरेमनी थी वो हो रहा था। तो उस टाइम पर ये अनाउंस किया गया कि Lata Dinanath Mangeshkar Award भी दिया जाएगा उस व्यक्ति को साल में एक बार, किसी भी एक व्यक्ति को जिसने साल में सबसे अच्छा काम किया हो, निस्वार्थ भाव से देश की सेवा की हो। तो इस बारी के लिए इंपॉर्टेंट चीज़ यह है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को यह अवार्ड दिया गया है। किसको? नरेंद्र मोदी जी को। तो आप एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से याद रखें।